Hello childrens, how are you? Welcome to my YouTube channel kids education huma और मैं हूँ हुमा, आप लोग का स्वागत करती हूँ अपने चैनल पर। चलिए बच्चों, आज हम क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम जानेंगे स्वर एंड व्यंजन के बारे में, ठीक है? तो हम आज स्वर और व्यंजन के बारे में जानेंगे। जिस तरीके से मैं आपको बताऊंगी उसी तरीके से अगर आप इसको याद करेंगे ना तो आप कभी भी नहीं भूलेंगे, ज़िंदगी भर आपके माइंड में रहेगा यही बात। आप किस तरह से याद करते हैं स्कूल ट्यूशन में? इस तरह से याद करते हैं, आ आ, इ ई, उ ऊ, ऋषि, ए ए, ओ औ, अंग आहा। इसी तरह से आप याद करते हैं, क क, क ख, ग घ अ, इसी तरह से याद करते हैं ना आप। अब देखिए, मैं आपको दूसरा तरीका बताऊंगी याद करने का, बहुत ही अच्छा तरीका है। और जिस तरी इसी जब जिस तरीके से मैं आपको बताऊंगी ना, उसी तरीके से अगर आप याद करोगे तो आपको लिखने में भी बहुत आसानी होगी, ठीक है? चलिए देखते हैं। तो ये क्या है? ये तो आपको पता है, ये है छोटा आ। कौन सा वाला आ है? अनार वाला, ठीक है। ये छोटा आ, छोटे आ से क्या आता है? अनार। अनार, छोटे आ से अनार आता है। ये आपके माइंड में होना चाहिए। ये क्या है? बड़ा आ। कौन सा वाला? आम वाला, ठीक है। बड़े आ से आम आता है, तो आपको इस तरह से दिमाग में रखना है। ये क्या है? छोटी ई। कौन सी वाली? इमली वाली, ठीक है। छोटी ई से इमली। और ये क्या है? बड़ी ई। कौन सी वाली? ईख वाली, ठीक है बच्चों। बड़ी ई से ईख, ये आपके दिमाग में रहेगा ना तो आपको अच्छे से याद रहेगा। ये क्या है? छोटा ऊ। कौन सा वाला? छोटे ऊ से उल्लू, उल्लू वाला ऊ। और ये क्या है? बड़ा ऊ। कौन सा वाला? ऊन वाला, ठीक है बच्चों। बड़े ऊ से ऊन। और ये क्या है? ऋषि। ऋषि है। कौन सा वाला? ऋषि वाला, जो ऋषि मुनि बने रहते हैं फोटो में, ठीक है बच्चों। ऋषि बने रहते हैं ना, ये वही वाला ऋषि है। री से ऋषि, तो आपके माइंड में अच्छे से बैठ जाएगा। आप इस तरह से कभी भी नहीं भूलोगे और लिखने में भी आपको बहुत ही इजी रहेगा। ये क्या है? ए, यानी कि छोटा ए। कौन सा वाला? एड़ी वाला, छोटे ए से एड़ी। और ये ऐनक, ये है बड़ा ए, इसमें मात्रा लगी है, बड़ा ए, बड़े ए से ऐनक, ठीक है। और ये क्या है? छोटा ओ। कौन सा वाला? छोटे ओ से ओखली वाला, ओखली। और ये क्या है? औरत, बड़े ओ से औरत, ये औरत वाला ओ है। इस तरह से आप याद करना।
बड़े ओ से औरत, इस पर दो मात्राएँ लगी हैं। और ये क्या है? अंग से अंगूर, इधर बिंदी लगी है, अंग से अंगूर, अंगूर वाला अंग है ये। और ये बड़ा अंग खाली है। ठीक है बच्चों, अब हम देखते हैं व्यंजन। व्यंजन को भी आपको इसी तरह से ही याद करना है। ठीक है बच्चों, का, का से कबूतर, कबूतर वाला का है ना ये, तो आपको ऐसे ही याद करना है, का से कबूतर। और ये क्या है? खा, कौन सा वाला खा? खरगोश वाला खा। ठीक है, खा से खरगोश। आ, ये क्या है? ग, गा से गमले वाला गा, गा से गमला। ओके, अब ये क्या है? घ, कौन सा वाला घ है? घर वाला, घा से घर या फिर घा से घड़ी, बहुत सारे शब्द आते हैं, बट जो भी आपको कंफर्टेबल लगे, घा से घर, घा से घड़ी, उसी तरह से आप याद कर लेना, आपके दिमाग में बैठ जाएगा। अड़ा खाली, ये अड़ा है, अड़ा खाली। अब ये क्या है? च, कौन सा वाला च है ये? चरखे वाला। ठीक है बच्चों, चा से चरखा, चरखे वाला चा है ये। अब ये क्या है? छ, छतरी वाला छा। ठीक है बच्चों, छा से छतरी, छा से छतरी। ये क्या है? ज, जा से कौन सा वाला जा है? जा से जहाज। ठीक है, ये क्या है? झा, झा से झंडा या फिर झरना, बहुत सारे वर्ड आते हैं, बहुत सारे शब्द बनते हैं एक शब्द से। ठीक है, ये क्या है? उआ, उआ खाली है। अब इसको देख लेते हैं। ये क्या है? ट, कौन सा वाला टा है? टमाटर वाला टा, टा से टमाटर। ठीक है, ये क्या है? ठा, ठा से ठठेरा। ठीक है, ये ठा है। इस तरह से आप याद करेंगे तो बहुत अच्छे से याद हो जाएगा। अब ये क्या है? डा, डा से डमरू, डा से डमरू वाला डा। अब ये क्या है? ढा, ढा से ढक्कन वाला ढा। ये क्या है? अड़ा खाली। अब इसको देख लेते हैं। ये क्या है? ता, ता से तरबूज, ये तरबूज वाला ता है, ता से तरबूज। ठीक है, था से थर्मस, ये थर्मस वाला था है। दा से दवात, दा से दवात, दवात वाला दा। एंड धा से धनुष, धनुष वाला धा। ठीक है बच्चों, ना से नल, ये है ना, ना नल वाला ना। ओके, पा से पतंग, पतंग वाला पा है ये। ठीक है, फा से फल, फल वाला फा। बा से बत्तख, बत्तख वाला बा। भा से भालू। ठीक है, भा से भालू, आपको ऐसे लिखने में भी बहुत आसानी होगी। भा से भालू, भालू वाला भा, भालू वाला भा है ये। और ये है माँ, यानी कि माँ से मछली।
या से यज्ञ, रा से रथ, ला से लड़का या फिर लट्टू, ठीक है। वा से वक एंड शा से शलजम, ये भी शाह है, शाह से षटकोण, षटकोण वाला शाह और ये है शलजम वाला शाह। इन दोनों में कन्फ्यूज़न होता है बच्चों को, इस तरह से याद रखना है, शाह से शलजम वाला शाह एंड शाह से षटकोण वाला शाह, ठीक है। सा से सपेरा, हा से हल, ठीक है बच्चों। आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा और आपको अगर अच्छा लगा है, अगर आपको ये मेरी जानकारी अच्छी लगी है तो फिर आप एक प्यारा सा लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरी न्यू अपलोड आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे। ठीक है बच्चों।